Hello friends, welcome back to my channel. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो गाइस आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ boondi की रायते की रेसिपी, जिसे शादी बारातों में भी बनाया जाता है और लोग इसे घरों में भी बनाते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा पसंद किया जाता है। गर्मियों में इसे लोग बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। खाने के साथ अगर हम इसे शामिल कर लें तो हमारे जो खाने का स्वाद है ना वो दुगना हो जाता है। तो गाइस चलिए फटाफट से हम इस टेस्टी से रायते को बनाना स्टार्ट करते हैं और आइए हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बोल लिया हुआ है और हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर लेंगे boondi, क्योंकि हम boondi ka raita बनाने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पर एक कप भर के boondi ले ली है। ये अगर वज़न में नापेंगे तो सत्तर ग्राम के करीब हमारी जो boondi है। तो अब हम क्या करेंगे, हम लेंगे पानी। तो मैंने यहाँ पर एक कप boondi है हमारी, तो इसमें हम डेढ़ कप पानी ऐड करेंगे। पानी को हमने हल्का गुनगुना कर लिया था, यानी कि हल्का सा गर्म कर लिया है पानी को, ज़्यादा गर्म नहीं करना है, हल्का सा गर्म करना है। इस पानी को हमने इसमें डाल दिया है। अब हम पानी में boondi को अच्छे से मिक्स कर देंगे और उसके बाद हम इसे रख देंगे सोख होने के लिए थोड़ी देर के लिए, जिससे कि हमारी जो boondi है बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाती है। तो इसे हम रख देंगे साइड में। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पर मैंने एक बोल और ले लिया है और अब हम क्या करेंगे, इसमें हम डालेंगे दही। तो मैंने यहाँ पर एक कप भर के लिया है दही, गाढ़ा दही है, ज़्यादा खट्टा दही हम नहीं लेंगे रायते के लिए, वरना रायते का जो टेस्ट है वो ख़राब हो जाता है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून भर के kala namak और साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून भर के वाइट वाला नमक, जो safed namak होता है ना, जो घरों में यूज़ किया जाता है नॉर्मली, हम वो वाला नमक इसमें ऐड कर देंगे। और साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे रायते को चटपटा बनाने के लिए इसमें हम ऐड कर देंगे lal mirch का powder. तो ये मैंने हाफ टी स्पून भर के lal mirch का powder इसमें ऐड कर दिया है। और साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून भर के भुने हुए जीरे का पाउडर। बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है इससे, बहुत ही अच्छा हमारा रायता बनता है। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सारे मसाले हमारे अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे दो पिंच हींग। तो इस तरह से हम इसमें दो पिंच हींग ऐड कर देंगे, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देती है। बिना हींग के हमारा जो रायता है बिल्कुल अधूरा रहता है, इससे बहुत ही बढ़िया स्वाद जो है वो बन जाता है हमारे रायते का। तो इसमें हम ज़रूर ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर ऐड कर दी है दो पिंच हींग, इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हींग जो है बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुकी है दही के अंदर। तो अब हम क्या करेंगे, हमने जो boondi को फुला के रखा था, यानी कि सोख होने के लिए रख दिया था, boondi हमारी बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गई है, आप देख सकते हैं। तो अब हम इस boondi को इसमें डाल देंगे और डालकर हम अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। तो हमारी जो boondi थी बहुत ही अच्छे से दही में मिक्स हो चुकी है, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही क्रीमी हमारा जो रायता है वो बना है, आप देख सकते हैं। तो साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे, इस तरह से आप देख सकते हैं मार्केट में अवेलेबल होते हैं ये मसाले जो है। तो ये दही बड़ा और रायता दोनों में ही यूज़ किया जाता है। तो इस मसाले को हम इसमें ऐड कर देंगे, इससे हमारे रायते का जो स्वाद है वो और भी बढ़ जाएगा और भी टेस्टी हमारा रायता हो जाएगा। तो वन टीस्पून भर के हम इसमें ऐड कर देंगे रायते का मसाला, इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब हम इसमें एक मैजिकल चीज़ और ऐड करेंगे जिससे हमारा रायता जो है वो दुगना टेस्टी हो जाएगा और ये हमारी बॉडी के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। ये है पुदीने का क्रश किया हुआ पाउडर। तो इसको सुखाकर और इसे क्रश करके इस तरह से रख लीजिएगा और रायते में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया फ्लेवर देता है ये पाउडर। तो आप इसे भी इसमें डाल दीजिएगा और आप चाहें तो इसकी जगह आप धनिया जो होता है ना, धनिया की पत्ती भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो गाइज़ फाइनली हमारा जो रायता है बनकर तैयार हो चुका है। तो अब हम इसे गार्निश कर देंगे। हल्की सी इसमें हम डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर, हल्का सा हम इसके अंदर डालेंगे, स्प्रिंकल कर देंगे इस तरह से। और साथ ही हम इसमें डालेंगे भुने हुए जीरे का पाउडर और साथ ही हम यहाँ पर लगा देंगे दो से तीन पत्तियाँ पुदीने की। और आप देख सकते हैं एकदम टेम्पटिंग, बहुत ही बढ़िया माउथ वाटरिंग हमारा जो रायता है बनकर तैयार हो चुका है। एकदम शादी और पार्टियों वाला रायता, उससे भी बढ़िया और टेस्टी रायता हमने घर पर ही बनाकर तैयार किया है। आप चाहें तो इस रायते को आप रोज़ घर के खाने के साथ शामिल कर लीजिएगा, बहुत ही टेस्टी रायता होता है, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और गर्मियों में तो वैसे भी रायता बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और सभी को बहुत पसंद भी होता है। तो गाइज़ एक बार आप इसे बनाकर ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें जिससे कि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंचे और आप मेरी आने वाली वीडियोस को सबसे पहले देख पाएँ। तो गाइज़ हमें दीजिए इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।